हेलो फ्रेंट्स आई इस प्रोल्म को सॉल करते हैं क्वेशन क्या कहता है कि एक value find out करनी है और एक expression दिया है 0.303 का square plus 0.12 का square plus 0.065 का square और उसको पूरे set को divide कर रहा है 0.003 के square plus 0.021 के square plus 0.0065 के square से completely divide कर रहा है और हमसे पुछ रहा है इन चार option में से कौन सा option सही हो तो इस expression में को अगर आप देहां से देखें तो आप आएंगे कि 0.003 को अगर आपको 0.03 लिखना है तो आपको क्या करना होगा इसमें आपको multiply करना पड़ेगा कितने से 10 से multiply करना पड़ेगा ठीक है इसी तरीके से अगर 0.003 के square को अगर आपको लिखना है 0.03 तो इसमें क्या multiply करना पड़ेगा यहां पे 100 multiply करना पड़ेगा तो सेम इसी process को अगर हम उपर और नीचे 100 से multiply करते हैं तो आप यहां पे देख पाएंगे कि 100 से multiply करने के बाद क्या होगा यहां पे भी 100 से multiply कर दिया और यहां पे भी 100 से multiply कर दिया तो उपर में तो कोई expression में change नहीं आएगा हम इसको as it is लिख लेंगे 100.03 का square plus 0.21 का square plus 0.065 का square और ब्रैकेट कर दो जाएगा नीचे में जब यह 100 अंदर जाएगा तो वो क्या करेगा वो इसको change कर देगा और यहां पे जो value निकल के आएगी 0.03 जो square था वो change हो कि क्या हो जाएगा 0.03 के square में हो जाएगा उसी तरीके से 0.01 0.21 के हो जाएगा और 0.0065 के हो जाएगा 0.065 का square में change हो जाएगा आप देख पाएगे कि यह दोनो denominator denominator same है यह दोनों cancel हो जाएगे जो यहां value बचेगी वो क्या बचेगी under root 100 और जिसका square root होता है 10